आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में बोला गया है in water table water that percolate into ground through porous rocks is dash. Water table के अंदर वाटर जो परकोलेट हो जाता है ग्राउंड के अंदर, into ground through porous rocks, porous rocks के थ्रू, तो उसको क्या बोलते हैं हम, उस वाटर को क्या बोलते हैं, तो उसे हम बेसिकली बोलते हैं दोस्तों ग्राउंड वाटर। अगर मैं आपको बताऊं ग्राउंड वाटर का, तो उसमें क्या होता है, देखो दोस्तों, यहाँ तो जो रेन है, ठीक है, रेन हुई, रेन होने के बाद क्या हुआ, वाटर फॉल्स हुआ किसके ऊपर, लैंड के ऊपर, ठीक है। अब वो लैंड के ऊपर फॉल हुआ और फिर उसके बाद क्या होने लग जाती है, उसकी सोकिंग होने लग जाती है इनटू द ग्राउंड. अब जैसे जैसे उसकी सोकिंग होगी इनटू द ग्राउंड, तो वाटर क्या होने लग जाएगा, पेनिट्रेट करने लग जाएगा, वाटर पेनिट्रेशन करने, वाटर पेनिट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा किस पे, ऑन द ग्राउंड. और ये किसके थ्रू होगा, तो हम कह सकते हैं जो जॉइंट्स हैं ग्राउंड में या फिर जो रॉक्स वगैरह है उन सब चीज़ों के थ्रू होगा, तो वो वाटर क्या बन जाता है, ग्राउंड के अंदर चले जाता है, इसलिए हम बोलते हैं कि that is ground water. Second question में बोला गया है upper layer of water level is called. Water level, level की सबसे ऊपर वाली लेयर को हम क्या बोलते हैं, तो उसे दोस्तों हम बोलते हैं water table. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।